नमस्कार, झारखंड समाचार में आप सबों का स्वागत है। आइए जानते हैं आज की ताजा मुख्य खबरों को। होली से पहले Jharkhand के सरकारी कर्मियों को champai soren सरकार का बड़ा तोहफा, महंगाई और परिवहन भत्ता भी बढ़ा। होली से पहले champai soren सरकार ने Jharkhand के सरकारी कर्मियों को बड़ा तोहफा दिया। दरअसल राज्य के कर्मियों के महंगाई भत्ते में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई है। इसका लाभ पेंशन भोगियों को भी मिलेगा। सरकार की तरफ से हरी झंडी मिलने के बाद अब इन्हें छियालीस प्रतिशत महंगाई भत्ता मिलेगा। आप सबको बता दूं कि मंगलवार को हुई Jharkhand कैबिनेट की बैठक में यह फैसला लिया गया। जानकारी के मुताबिक बढ़ा हुआ महंगाई भत्ता का लाभ जनवरी 2024 से ही मिलेगा। इसके अलावा राज्य कर्मियों को मिलने वाले परिवहन भत्ता में भी संशोधन किया गया है। लेवल वन और लेवल टू के कर्मियों का परिवहन भत्ता बढ़ा दिया गया है। पहले यह तेरह सौ पचास रुपये प्लस डीए था, जिसे बढ़ाकर छब्बीस सौ प्लस डीए कर दिया गया है। इसी तरह नौ सौ प्लस डीए को बढ़ाकर अठारह सौ प्लस डीए कर दिया गया है। रांची विश्वविद्यालय में तीन सौ इक्कीस पदों पर आवश्यकता आधारित शिक्षकों की होगी नियुक्ति, जाने कब तक कर सकेंगे आवेदन। राज्यपाल और राज्य सरकार के निर्देश के आलोक में रांची विश्वविद्यालय में तीन सौ इक्कीस आवश्यकता आधारित शिक्षक की नियुक्ति की जाएगी। इसके लिए आज 13 से 23 मार्च तक ऑनलाइन आवेदन चांसलर पोर्टल के माध्यम से मांगे गए हैं। यह नियुक्ति अनुबंध के आधार पर विश्वविद्यालय पीजी विभाग और अंगीभूत कॉलेजों में होगी। सबसे अधिक इतिहास विषय में बयालीस शिक्षकों की नियुक्ति होगी। कुल तीन सौ इक्कीस पद में अनारक्षित के एक सौ उनतीस पद, एसटी के तिरासी पद, एससी के बत्तीस पद, बीसी वन के छब्बीस पद और बीसी टू के उन्नीस पद तथा ईडब्ल्यूएस के बत्तीस पद शामिल हैं। यह नियुक्ति जेपीएससी द्वारा असिस्टेंट प्रोफेसर की नियमित नियुक्ति होने तक या फिर पैंसठ वर्ष यानी कि जो पहले हो के तहत की जाएगी। नियुक्त शिक्षक को प्रतिमाह अधिकतम सत्तावन हजार सात सौ रुपये मिलेंगे। स्कूलों में क्षेत्रीय भाषाओं के लिए घंटे आधारित शिक्षकों की होगी नियुक्ति। Jharkhand सरकार ने जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषाओं को बढ़ावा देने के लिए बड़ा कदम उठाया है। इसके लिए राज्य के प्राथमिक स्कूलों में जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषाओं के लिए घंटे आधारित शिक्षकों की नियुक्ति होगी। राज्य में प्राथमिक विद्यालयों की संख्या इक्कीस हजार एक सौ नवासी है। साथ ही साथ सरकार ने Jharkhand के सरकारी स्कूलों की कक्षा नौवीं से बारहवीं के छात्रों को दी जाने वाली पाठ्य पुस्तकों की राशि में भी वृद्धि की है। कैबिनेट की बैठक के बाद पत्रकारों से बातचीत में cm champai soren ने कहा कि उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान और सरना धर्म कोड और आदिवासी मूलवासी के मुद्दे Jharkhand के लिए अहम है। ईडी की छापामारी के बाद विधायक अंबा प्रसाद का बड़ा बयान, भाजपा का ऑफर ठुकराने के बाद भी है कार्रवाई। Jharkhand के बड़का गांव से कांग्रेस के विधायक अंबा प्रसाद ने अपने आवास पर हुई ईडी की छापामारी के बाद बीजेपी पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि मेरे पर हुई ये कार्रवाई भारतीय जनता पार्टी के ऑफर ठुकराने के बाद हुई है। मेरे माता-पिता ने मुझे राजनीतिक न करने की सलाह दी है, लेकिन इससे हम लोग डरने वाले नहीं हैं। मैं जिस सोच के साथ अपने क्षेत्र और राज्य की जनता की आवाज उठाती रही हूं, उसे मैं लगातार करती रहूंगी। मैं एक बार फिर से बता दूं कि अंबा प्रसाद ने ईडी की कार्रवाई के बाद पत्रकारों से बातचीत में बीजेपी पर जमकर बोला। उन्होंने कहा कि मुझे सबसे पहले भाजपा ने hajaribag और चतरा लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने का ऑफ़र दिया था, जिसे मैंने टाल दिया। इसके बाद बीजेपी और आरएसएस के लोग मेरे घर पर आकर घंटों बैठे रहते थे। इस छापामारी के कारण मेरे माता पिता बेहद परेशान हैं। मुझे भी घंटों टॉर्चर किया गया। जिस तरह की राजनीतिक बीजेपी कर रही है, इसे लोगों को समझने की ज़रूरत है। अंबा प्रसाद ने आगे कहा कि मुझे एनटीपीसी और अडानी के खिलाफ विधानसभा में मामले नहीं उठाने को कहा गया। इसके बावजूद मैंने खुलकर आवाज़ उठाई। ईडी ने मेरे घर से विधानसभा से जुड़ी फ़ाइल के अलावा मेरे पिता से जुड़ी केस फ़ाइल के साथ मेरी बहन की एक संदूक जो बायोमेट्रिक से खुलती थी उसे लेकर गई है। ईडी के छापामारी के बाद मां ने मुझसे कहा, अब हमें राजनीतिक नहीं करनी है, लेकिन हम इससे डरने वाले नहीं हैं। हम ये लड़ाई आगे भी लड़ते रहेंगे। Jharkhand में एक बार फिर बदलेगा मौसम, 16 मार्च से कई इलाकों में हो सकती है बारिश। Jharkhand में पश्चिमी विक्षोभ का एक बार फिर असर देखने को मिलेगा। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार कल यानी कि 14 मार्च से एक बार फिर बादल छाएँगे। वहीं 16 मार्च से राज्य के कई हिस्सों में बारिश भी हो सकती है। जानकारी के अनुसार 16 मार्च को राज्य के उत्तर, पश्चिमी, मध्य और दक्षिणी हिस्सों में हल्की बारिश हो सकती है, जबकि 17 मार्च को भी कहीं कहीं बारिश के आसार है। वहीं 18 मार्च को पश्चिमी इलाके में बारिश का अनुमान जताया गया है। वहीं स्काईमेट के रिपोर्ट्स के अनुसार राजधानी रांची का अधिकतम तापमान बत्तीस डिग्री सेल्सियस रह सकता है। हालाँकि इस दौरान बादल छाए रहेंगे, वहीं 14 और 15 मार्च को मौसम साफ़ रहेगा। इस दौरान अधिकतम तापमान 33 डिग्री रह सकता है, वहीं न्यूनतम तापमान क्रमशः 18 डिग्री और 14 डिग्री सेल्सियस रह सकता है। लगातार बदलते मौसम के कारण लोगों के बीमार होने की संभावना सबसे अधिक है, ऐसे में लोगों को सावधानी बरतने की ज़रूरत है। Jharkhand में ध्वनि प्रदूषण की शिकायत के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी करे सरकार, हाईकोर्ट ने दिया है निर्देश। Jharkhand हाईकोर्ट ने रांची शहर में बढ़ते ध्वनि प्रदूषण पर नियंत्रण को लेकर दायर जनहित याचिका पर सुनवाई की। जस्टिस रंगन मुखोपाध्याय और जस्टिस दीपक रोशन की खंडपीठ ने प्रार्थी और राज्य सरकार का पक्ष सुना। मामले में सुनवाई के बाद खंडपीठ ने राज्य सरकार को निर्देश दिया कि 24 घंटे काम करने वाला हेल्पलाइन नंबर जारी करे ताकि ध्वनि प्रदूषण से परेशान कोई भी व्यक्ति अपनी शिकायत दर्ज करा सके। विशेष रूप से रात्रि साढ़े दस बजे के बाद लोग हेल्पलाइन नंबर पर अपनी शिकायत कर सके तथा ध्वनि प्रदूषण से मुक्ति पा सके। साथ ही खंडपीठ ने राज्य सरकार को ध्वनि प्रदूषण को रोकने को लेकर लोगों को जागरूक करने का भी निर्देश दिया। प्रचार प्रसार कर लोगों को जागरूक करने के लिए प्रेरित करने को भी कहा। अब जो है इस मामले की अगली सुनवाई के लिए खंडपीठ ने 9 अप्रैल की तिथि निर्धारित की है। झामुमो गठबंधन को राष्ट्रपति से नहीं मिला मिलने का समय, पार्टी ने कह दी बड़ी बात। झामुमो के गठबंधन ने 50 सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल को लेकर राष्ट्रपति से मुलाकात के लिए 4 मार्च को पत्र भेजकर समय की मांग की थी, पर राष्ट्रपति भवन से समय नहीं दिया गया है। इसे लेकर झामुमो ने कहा, यह दुर्भाग्य है कि महत्वपूर्ण मुद्दों को लेकर प्रतिनिधिमंडल मिलना चाहता था, पर राष्ट्रपति भवन से समय नहीं मिला। पार्टी के महासचिव विनोद पांडे ने प्रदेश कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि राष्ट्रपति से मुलाकात के लिए समय की मांग की गई थी। इस मुलाकात में गठबंधन के सांसद, मंत्री और विधायक शामिल होते। 4 मार्च को पत्र भेजा गया था। पत्र पर जो जवाब आया है वह दुर्भाग्यपूर्ण है। जवाब में समय का अभाव मुख्य कारण बताया गया है। वहीं श्री पांडे ने बताया कि देश के साथ राज्य में सबसे ज्वलंत मुद्दा सरना धर्मकोड की मांग को लेकर मुलाकात के लिए आग्रह किया गया था। साथ ही एससी, एसटी और ओबीसी के आरक्षण तथा 1932 खतियान को लेकर प्रतिनिधिमंडल राष्ट्रपति से मिलना चाहता था। विधानसभा से पारित इन विधेयकों पर राज्य के राज्यपाल की टिप्पणी भी काफी दुर्भाग्यपूर्ण रही। 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति का विधेयक विधानसभा से पारित कर राजभवन भेजा गया, लेकिन उसकी भी स्थिति वैसी ही है। गठबंधन की ओर से भेजे जाने वाले विधेयक के साथ ऐसा ही किया जा रहा है, जिससे कि सभी विधेयक लंबित रहे। उन्होंने कहा कि हम राष्ट्रपति महोदय से फिर एक बार आग्रह करेंगे जिससे राज्य के सबसे ज्वलंत मुद्दों पर चर्चा हो सके। jemsedpur के करंडी बिजली कार्यालय परिसर के स्क्रैप यार्ड में लगी आग, तार और अन्य उपकरण जले। jemsedpur के करंडी बिजली कार्यालय परिसर के स्क्रैप यार्ड में बुधवार को शॉर्ट सर्किट से अचानक आग लग गई। इससे यार्ड में रखे 10 खराब ट्रांसफार्मर, तार और अन्य उपकरण धू धू कर जल गए। थोड़ी ही देर में आग ने विकराल रूप ले लिया। यह घटना आज बुधवार सुबह 9 बजे की है। बिजली विभाग स्टोर्स के कार्यपालक अभियंता विनोद कुमार ने बताया कि घटना की जानकारी मिलते ही इसकी सूचना अग्निशमन विभाग को दे दी गई थी। दमकल वाहन घटनास्थल पर पहुंचकर आग पर काबू पाया। आरंभिक जांच में पता चला कि बिजली विभाग के स्टोर के पीछे अवस्थित विभागीय स्क्रैप यार्ड के ठीक ऊपर से एलटी लाइन यानी कि एबी केबल गुजरा है। उक्त लाइन से शॉर्ट सर्किट होने से आग लगने की संभावना है। फिलहाल जो है आग लगने का कोई ठोस कारणों का पता नहीं चल पाया है। हालांकि विभाग के अधिकारी और कर्मचारी इसका पता लगाने में जुटे हुए हैं। गिरिडीह में सनकी बेटे ने पिता को उतारा मौत के घाट, आरोपी हुआ गिरफ्तार। गिरिडीह के गांवा थाना क्षेत्र के मालदा पंचायत में एक सनकी बेटे ने अपने ही पिता की चाकू से गला रेत कर उसकी हत्या कर दी। घटना बुधवार की अहले सुबह पाँच बजे के करीब की है। बताया जा रहा है कि बाप और बेटे में सुबह किसी बात को लेकर कहासुनी हो गई। इस पर सनकी बेटे ने बाप को चाकू से शरीर पर वार किया और बाद में गला रेत कर उसकी हत्या कर दी। इस वारदात के दौरान उसने अपनी पत्नी और बेटी को भी चाकू से मारकर घायल कर दिया। मृतक लक्ष्मीपुर निवासी पचहत्तर वर्षीय मोहम्मद बिरबल उर्फ हसीम मियां है। इधर जो है घटना की सूचना मिलने पर जब गांवा थाना की पुलिस घटनास्थल पर पहुंची तो उन पर भी हमला करने का प्रयास किया। कड़ी मशक्कत के बाद पुलिस के जवानों ने उसे धर दबोचा। इधर वारदात के बाद घटनास्थल पर लोगों की भीड़ जमा हो गई थी। इस पूरे मामले पर थाना प्रभारी महेश चंद्र ने कहा कि शव को पोस्टमार्टम के लिए गिरिडीह भेज दिया गया है। वहीं आरोपी को गिरफ्तार कर जेल भेजा गया है। साथ ही हत्या में प्रयुक्त चाकू को भी बरामद कर लिया गया है। फिलहाल पुलिस इस बात की तहकीकात में जुटी है कि दोनों के बीच किस बात को लेकर विवाद था। पिकअप की चपेट में आने से बाइक सवार की हुई मौत। dumka भागलपुर पथ पर जमा थाना क्षेत्र में मंगलवार सुबह को बाइक से dumka के दुधानी स्थित चर्च पर रंगाई पुताई करने अपने घर लगवन से निकले बाइक सवार दो युवक हादसे का शिकार हो गए, जिनमें से एक की मौत हो गई जबकि दूसरा गंभीर रूप से घायल है। मिली जानकारी के मुताबिक लकड़ा पहाड़ी हाट के पास भागलपुर की ओर से आ रहे पिकअप पिकअप वैन के चालक ने तेजी और लापरवाही से बाइक सवार को पीछे से जोर से टक्कर मार दी, जिससे बाइक सवार दोनों मजदूर गंभीर रूप से घायल हो गए।
दोनों को इलाज के लिए फूलो झानो मेडिकल कॉलेज अस्पताल पहुंचाया गया, जहां इलाज के क्रम में सरोज कुनाई पिता सुरेश कुनाई की मौत हो गई, जबकि सोनू उर्फ अमर कुनाई पिता पारस कुनाई का इलाज चल रहा है। मिली जानकारी के अनुसार दोनों मजदूर दुधानी स्थित चर्च भवन परिसर पर रंग, रंग रोगन कार्य करने जा रहे थे। जमा पुलिस ने पिकअप वैन को जब्त कर लिया है। आक्रोशित ग्रामीणों ने थोड़े समय के लिए उक्त पथ को घटनास्थल के पास जाम कर दिया था। सड़क जाम के दौरान पोड़ैयाहाट विधायक प्रदीप यादव भी थोड़े समय के लिए फंसे रहे। बहरहाल पुलिस ने कांड को अंकित कर शव को पोस्टमार्टम करवाकर परिजनों को अंतिम संस्कार के लिए सौंप दिया है।
दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि खबरों का अपडेट आपको मिलता रहेगा। इसके साथ ही आज के खबरों में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।